भारत को आजाद हुए 75 वर्ष हो गए हैं, हिंदुस्तान अपनी आजादी की 75 वी वर्ष गाठ मना रहा है इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के अहवाहन पर देश आजादी का अमरित महसब मना रहा है और यहां अमरित महसब 15 अगस्त 2023 तक चलेगा आज बहार के नवादा में पतंचली योग और भारत स्वाविवान परसर से जुड़े लोगों के द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली गई संसान से जुड़े मुकेश कुमार और जिला प्रभारी सविता आर्या ने कहा है कि मोदी जी का हर घर तिरंगा अभ्यान का नारा राश्टियता को बढ़ावा देने के उदेश से किया जा रहा है जुसे सफल बनाना हर भारते का कर्टव गया है तो हर घर तिरंगा अभ्यान के तहर जो यह पतंचली योग संस्थान के तरफ से भी तिरंगा यात्रा निकाली गई है और यहाँ पर इस संस्थान के सभी लोग मौजूद रहें इस दौरार उन्होंने कहा है कि प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी में जो आहवाहन किया है उसे पूरा करना है अभ्यान को सफल बनाना है आज का दिन हमारे देश के प्रधान मंत्री के आधिशा अनुशार हम लोग पिरंगा मार्चे निकालने का काम किये हैं पीजन पीजन्टर यह हो रहा है हमारे युज़ात्याकों के दौरा नवादाजिला में हर घरी द Kennel καतेकी रहाएं हर Seriously हमलोग कर देश क्रक्र का हब म限った इसलियुनटर कर नारा इसलिए हम वही एक कर देके बाभ के पतेंगी पल्तार को घर थेव Wi-Fi वहले परिवागी